नमस्कार आप देख रहे हैं वी टाइम नियूस बढ़ते हैं जारखन की खबरों की ओर संसकार फांडिशन और गौसेवा आश्रम सहा पंच गव्य अनुसंधान केंद्र के सयुक्त रत्वाधान में पीपल पौधा रोपड का कारिक्रम किया गया संबोधित करते हुए संसकार फांडिशन के सच्यू अमित वर्मा ने कहा कि पीपल का पौधा परिवरण सर्रक्षन वासन वर्धन की दृष्टिकूर से बहुत ही उप्योगी होता है यह पौधा दिन और रात अर्था 24 घंटे ऑक्सिजन देता है वेदो में भी इसके महत्वा को प्रकाश डाला गया है प्रोपेसर रीतलाल वर्मा ने कहा कि पीपल का पत्ती सेवन करने से रिदे से संबंधित रोगों का उपचार किया जा सकता है समाज सेवी रामशंकर ठाकुर ने कहा कि इंसान के जीने के लिए सभी जरूरी चीजें हमें परिवनण से ही मिलती है इसे हर वैक्ति को अपने जीवन में दो वरिक्ष लगाने का संकल्पित होने के साथ सभी धार्मिक इस्थल पर बर्गद और पीपल का पेड़ अवश्य लगाना चाही राष्टिय समसेवक संके खंड सेवा प्रमुक जय प्रकाश्वर्मा ने संबोधित करते हैं कि आज विश्व परिवरण दिवस का उन्चास्वा दिवस के रूप में मना जा रहा है समाज और सभी वर्गों के लोगों को परिवरणी अकारिक्रम में सक्रिय रूप से भाग लेनी की जरुरत है प्रत्येक वर्ग के प्रत्येक युवावों पुर्षों महिलाओं बच्चों को संकल्ब लेना चाहिए कि अपने जीवर में प्रत्येक वर्ष दो दो वरिक्ष लगाएं ताकि आने वाला पीड़ी सुरक्षित रह सके प्रत्येक वर्ष दिवस है और आज हम पीपल का पेड़ लगाएं और पीपल का पेड़ हर 20 गंटा अक्सिजन देती है इस अफसर पर हर कुली कोधा लगाना चेंगे ब्यूर्य रिपोर्ट वी टाइम न्यूस सरियाग्ण झाल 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 झाल